Hey everyone, welcome back, welcome to another video on GraphQL series. And इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं authentication in GraphQL, ठीक है। तो हम देखने वाले हैं किस तरह से हम GraphQL के अंदर ऑथेंटिकेशन कर सकते हैं, किस तरह से हम log in and sign up कर सकते हैं। एंड इस चीज़ के लिए हम यूज़ करने वाले हैं JWT authentication. So let's start with the video. तो अभी तक हमने क्या किया, अभी तक हमने सिर्फ अपने जो एप्लीकेशन है उसको सिर्फ हमने रिफैक्टर किया था लास्ट वीडियो में, इफ़ यू रिमेंबर। तो हमने डिफरेंट फोल्डर्स बनाए थे एंड हमने ये एक फाइल बनाई थी एंड इसके अंदर अभी कुछ भी नहीं है, राइट, you know that इसके अंदर अभी कुछ भी नहीं है। तो सबसे पहली चीज़ हमें क्या करना है, हमें अपना डॉकर कंपोज को रन करना है, ठीक है। तो बिकॉज मैंने अपनी मशीन को रीस्टार्ट किया था तो Docker compose is like stopped. तो हम यहाँ पर क्लिक करेंगे Docker compose, okay, Docker compose up hyphen D. Hyphen D का क्या मतलब होता है, डिटैच्ड मोड। इसका मतलब क्या है कि मेरा टर्मिनल अटैच नहीं होगा, ये बैकग्राउंड में रन करता रहेगा। यू कैन सी दैट ये कंटेनर अब रनिंग है एंड इस कंटेनर के अंदर क्या है, इस कंटेनर के हमारा पोस्टग्रेस रन करता है। कूल, ओके। अब हम क्या करेंगे, इसको हम थोड़ा सा मिनिमाइज कर लेते हैं एंड यहाँ पर हम कर लेते हैं yarn dev to start the development server. And जब ये स्टार्ट हो जाएगा तो मैं यहाँ पर लोकल होस्ट 8000 को ओपन कर लेता हूँ। सो लोकल होस्ट 8000 स्लैश GraphQL, राइट। तो अभी देखते हैं दैट अभी क्या स्टेट है। बेसिकली हमने क्या किया था लास्ट वीडियो में, हमने एक यूज़र के म्यूटेशंस बनाई थी, राइट। एंड अगर हम म्यूटेशन को देखते हैं तो यहाँ पर एक म्यूटेशन थी that is create user, okay. And इसमें हम कुछ पैरामीटर्स लेते हैं एंड उसके बाद क्या होता है, अ, अगर हम इसका रिजॉल्वर देखते हैं तो हम जस्ट रिटर्न कर देते हैं रैंडम आईडी। तो हमें क्या करना है, हमें इस चीज़ को कोड करना है, हमें एक्चुअली में, हमें एक्चुअली में यहाँ पर यूज़र को क्रिएट करना है, ठीक है। तो let's see how we are going to do this, ठीक है। तो हम सर्विस लेयर का यूज़ करने वाले हैं, बट बिफोर दैट हम कुछ चीज़ें देख लेते हैं। तो म्यूटेशंस के अंदर हम क्या करते हैं, हम फर्स्ट नेम लेते हैं, हम लास्ट नेम लेते हैं, हम ईमेल लेते हैं एंड पासवर्ड लेते हैं। यहाँ पर हमें एक चेंज करना होगा, जो लास्ट नेम है हमने क्या किया, हमने अपने, अगर हम अपने प्रिज्मा में जाते हैं, ठीक है, प्रिज्मा एंड स्कीमा, यहाँ पर मुझे क्या करना है, लास्ट नेम को मुझे ऑप्शनल करना है बिकॉज कुछ यूज़र्स का लास्ट नेम नहीं भी हो सकता, ठीक है। तो इसको ऑप्शनल करके एंड अब हमें क्या करना होगा, हमें माइग्रेशन रन करनी होगी। N P X Prisma migrate dev hyphen hyphen name equals, तो इसका नेम क्या होगा, नेम, इसको हम नेम दे सकते हैं that make last name you know optional, या एंटर। तो ये क्या करेगा, ऑप्शनल उसको कर देगा, राइट, डन। एंड उसके बाद फिर से यार्न डेव, कूल। तो अब हम क्या कर सकते हैं, अब हम अपने uh, जो हमारे म्यूटेशन है इसके अंदर हम इसको हटा सकते हैं दैट अब ये ऑप्शनल है एंड पासवर्ड हमें चाहिए होगा, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, हम यहाँ पर एक सर्विस लेयर बनाएंगे, ठीक है। तो सोर्स के अंदर मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ पर एक सर्विसेज बनाऊंगा, सर्विसेज, ठीक है। तो सर्विस के अंदर हम क्या करेंगे, हम पहले एक यूज़र सर्विस बनाएंगे। तो यहाँ, यहाँ पे मैं बोल सकता हूँ यूज़र डॉट टी एस। तो ये हमारी यूज़र सर्विस है, ठीक है। सर्विस लेयर का क्या काम होता है, बेसिकली मैं तुम्हें एक ओवरव्यू देता हूँ दैट हमारे पास क्या होगा, हमारे पास एक GraphQL लेयर है, Let us say that ये हमारी क्या है, GraphQL लेयर है। तो एक GraphQL लेयर क्या करती है, पोर्ट नंबर लाइक 8000 के ऊपर ये कहाँ, ये लिसन करता है स्लैश GraphQL के ऊपर, राइट। तो ये एक तरह का हमारा एपीआई है जिससे हम फ्रंट एंड के साथ इंटरेक्ट कर सकते हैं, राइट। एंड हम क्या करेंगे, हम अपने बैक एंड के अंदर एक सर्विस लेयर बनाएंगे, ठीक है, एक सर्विस लेयर। एंड ये GraphQL सर्विस क्या करेगी, इस सर्विस लेयर के साथ इंटरेक्ट करेगी, ठीक है। तो that is a good pattern to follow, ठीक है। तो सर्विस लेयर के अंदर हम बनाएंगे क्लास, ठीक है, एंड इसको हम बोल सकते हैं यूज़र सर्विस, ठीक है। तो जितना भी यूज़र रिलेटेड कोड होगा, जितने भी यूज़र रिलेटेड ऑपरेशंस होंगे, वो हम इस फाइल के अंदर करेंगे। एंड यहाँ से एक्सपोर्ट डिफ़ॉल्ट यूज़र सर्विस। तो हम पहली सर्विस बनाते हैं, तो उसको मैं बोलूँगा पब्लिक स्टैटिक, एंड इस सर्विस का नाम होने वाला है create user, right, create user, ठीक है। तो क्रिएट यूज़र के लिए हमें क्या क्या चाहिए होगा, ठीक है। तो यहाँ पर एक इंटरफेस बना सकते हैं, तो इंटरफेस, ठीक है, एंड इसको हम बोल सकते हैं दैट क्रिएट यूज़र पेलोड। तो मुझे फर्स्ट नेम चाहिए, राइट, तो फर्स्ट नेम चाहिए होगा that is of type string, ठीक है। उसके बाद मुझे क्या चाहिए होगा, मुझे लास्ट नेम चाहिए होगा जो ऑप्शनल है, एंड ये क्या है स्ट्रिंग। एंड मुझे चाहिए होगा ईमेल, ये भी क्या है एक स्ट्रिंग। एंड मुझे चाहिए होगा पासवर्ड, जो भी क्या है एक स्ट्रिंग, राइट। तो, अ, क्रिएट यूज़र के लिए तुम मुझे एक पेलोड दोगे जिसका टाइप क्या होगा, क्रिएट यूज़र पेलोड। एंड उसके बाद देखो मैं क्या कर सकता हूँ, यहाँ से रिटर्न करूँगा प्रिज्मा क्लाइंट, ठीक है, प्रिज्मा क्लाइंट जो हमने लिब के अंदर डीबी में बनाया था, डॉट यूज़र डॉट क्रिएट, ठीक है। एंड क्रिएट करने से पहले हम क्या करेंगे, हम यहाँ से पहले डेटा को डिस्ट्रक्चर कर लेते हैं। पेलोड के अंदर से हम डेटा को डिस्ट्रक्चर कर लेंगे, first name, last name, email and password. And उसके बाद हम क्या करेंगे, हम यहाँ पर क्रिएट करेंगे, राइट, क्रिएट डेटा। तो इसके अंदर हम डाल देंगे फर्स्ट नेम, लास्ट नेम, उसके बाद ईमेल, उसके बाद पासवर्ड। अब यहाँ पर एक प्रॉब्लम क्या है दैट हमें यहाँ पर पासवर्ड को हैश भी करना है, राइट, पासवर्ड को हैश करना है। तो पासवर्ड को हैश वगैरह करने के लिए हम यूज़ कर सकते हैं क्रिप्टो का। तो यहाँ पर मैं सर्च करूँगा crypto hashing, okay, hashing node J S. तो यहाँ पर एक बहुत अच्छी एग्जाम्पल है, तो यहाँ पर हम एक एग्जाम्पल को देख सकते हैं। तो हैश पासवर्ड्स, ठीक है, तो इसके अंदर होता है, अ, डॉट क्रिएट एच मार्क। तो यहाँ पे हम सर्च कर सकते हैं क्रिएट एच मार्क, या सो दिस इज एग्जाम्पल। तो हम क्या करेंगे, पहले इसको इंपोर्ट कर लेते हैं नोड क्रिप्टो में से क्रिएट एच मार्क को, ठीक है। तो यहाँ पर हम करेंगे ऊपर इंपोर्ट, तो इसके ऊपर import something from, uh, node crypto, and इसमें होगा एक क्रिएट एच मार्क, ओके। तो ये क्या करता है, ये हमारे लिए एक सॉल्ट जनरेट करेगा। तो लाइक हम क्या करेंगे, हम एक सीक्रेट जनरेट कर सकते हैं, लाइक एक सीक्रेट कुछ भी हो सकता है, like this is a salt, ठीक है। तो सॉल्ट जनरेट करने के लिए व्हाट आई कैन डू, हम यू यू आई डी भी यूज़ कर सकते हैं, मतलब हम कुछ भी यूज़ कर सकते हैं। तो उसके लिए we have create random, okay. So हमारे पास यहाँ पर एक फंक्शन होता था create, not create, uh, random bytes, okay. तो हम यहाँ पर करेंगे दैट कॉन्स्ट सॉल्ट, ठीक है। पहले एक सॉल्ट बनाते हैं, इसको हम करेंगे रैंडम बाइट्स, ठीक है। कितने डिजिट्स का, लाइक लेट्स से हम 32, uh, कैरेक्टर्स का एक बाइट्स बनाना चाहते हैं, इसको हम कर देंगे डॉट टू स्ट्रिंग, ठीक है। तो ये हमारा क्या बन गया, एक सॉल्ट बन गया, राइट। इस सॉल्ट को यूज़ करके हम अपने पासवर्ड को हैश कर सकते हैं। तो मैं इसको बोल सकता हूँ कॉन्स्ट हैश्ड पासवर्ड इक्वल्स, तो हैश पासवर्ड कैसे बनेगा, तो उसके लिए हम करेंगे दैट जहाँ पे डॉक्यूमेंटेशन में क्रिएट एच मैक, ठीक है, क्रिएट एच मैक, उसके बाद कौन से algorithm, S H A two fifty six algorithm use करना है। उसके बाद हम अपना सॉल्ट देंगे, राइट, एंड उसके बाद हम क्या करेंगे, हमने अपना सॉल्ट दे दिया, फिर हम करेंगे अपडेट, किसको अपडेट करना है, किसको हैश करना है, डॉट अपडेट, ठीक है, जो भी यूज़र ने मुझे पासवर्ड दिया, एंड उसके बाद हम करेंगे digest as an hex, okay. तो ये मेरे पासवर्ड को क्या करेगा, इस सॉल्ट को यूज़ करके हमारे पासवर्ड को हैश कर देगा। तो हम क्या कर सकते हैं, हम यहाँ पर सॉल्ट डाल देंगे एंड हैश्ड पासवर्ड यहाँ पर ऐसे डाल देंगे, राइट। तो हम ओरिजिनल पासवर्ड को स्टोर नहीं करेंगे, हम हमेशा हैश्ड पासवर्ड को स्टोर करेंगे। एंड ये हमारी सर्विस बन गई। अब हमें क्या करना है, हमें, अ, हम इसको भी एक्सपोर्ट कर लेते हैं, ठीक है, क्रिएट पेलोड को भी, तो इसको भी हम एक्सपोर्ट कर लेते हैं। अब हम क्या कर सकते हैं, हम वापस जाएंगे GraphQL यूज़र म्यूटेशन, तो mutation is all okay, and इसके अंदर रिजॉल्वर, तो रिजॉल्वर के अंदर I can say that ये जो पेलोड होगा, ठीक है, ये पेलोड किस टाइप का होगा, तो ये होगा क्रिएट यूज़र पेलोड टाइप का, है ना। एंड यहाँ पर हम क्या करेंगे, पहले हम यूज़र बनाएंगे, राइट। तो I can say const, uh, result या फिर response equals await user service dot create user, and इसके अंदर ये पेलोड सेंड, यूज़र क्रिएट हो जाएगा। एंड उसके बाद हमें रिटर्न क्या करना है, तो अगर हम अपना स्कीमा देखते हैं तो हमें एक स्ट्रिंग रिटर्न करना है, राइट। तो स्ट्रिंग के केस में I can say that हमें क्या रिटर्न करना है, हमें यूज़र की आईडी रिटर्न कर देते हैं, ठीक है, हम यूज़र की आईडी, आईडी रिटर्न कर देते हैं। तो return response dot I D, that's it, done, ठीक है। अब इसको चला के भी देख लेते हैं। एंड चलाने से पहले मैं यहाँ पर एक चीज़ करूँगा, मैं अपना आई टर्म ओपन करूँगा, ठीक है। तो इसके अंदर, राइट, इसको कॉपी कर लेते हैं जो भी हमारा कंटेनर का नेम है। एंड यहाँ पर मैं एक चीज़ करना चाहूँगा दैट मैं यहाँ पे बोलूँगा, थोड़ा जूम इन, एंड यहाँ पर बोलते हैं डॉकर एग्जीक्यूट इंटरैक्टिवली इसके अंदर, ठीक है, जो हमारा ये है बैश, हम कंटेनर के अंदर आ गए। तो पहले सू पोस्टग्रेस, ये हमारा यूज़र है, पी एस क्यू एल, ठीक है, हाइफन एल लिस्ट हो जाएगा, ये हमारा डेटाबेस है, क्यू, उसके बाद हाइफन सी, इसके साथ हम कनेक्ट कर लेंगे, कमांड के सब कुछ clear, hyphen D describe users का एक टेबल है, and then I can say hyphen X and select star from users, ठीक है, enter. You can see that अभी मेरे पास एक रिकॉर्ड है जो हमने पिछली वीडियो में बनाया था, तो इसको हम डिलीट कर देते हैं। तो I can say delete from users where, या फिर हम लाइक हम बोल सकते हैं where one equals to one, मतलब सब कुछ डिलीट कर देगा, राइट। एंड अब, अब अगर मैं सिलेक्ट करता हूँ, you can see कोई भी रो नहीं है, ठीक है। तो अब हम फ्रंट एंड से क्या करेंगे, हम यूज़र बनाते हैं। तो हम फर्स्ट नेम देते हैं पीयूष, ठीक है, एंड हमारा सर्वर रनिंग है ना, या हमारा सर्वर रनिंग है, तो ये होगा पीयूष, लास्ट नेम क्या होगा गर्ग, ईमेल आईडी होगा Piyush Garg dot dev at Gmail dot com, and हमारा पासवर्ड होगा पीयूष, एट वन टू थ्री, ठीक है। तो मैं तो जूम इन करके दिखाता हूँ दैट मैं क्या रख रहा हूँ। तो इसको थोड़ा सा एक्सपांड कर लेते हैं। तो यू कैन सी दैट मैंने एक म्यूटेशन किया, ठीक है। इस म्यूटेशन का हम एक नाम दे देते हैं क्रिएट यूज़र म्यूटेशन, ठीक है, कुछ भी एक फ्रेंडली सा नेम। तो हम यहाँ पर कर क्या रहे हैं, अगर तुम ध्यान से देखोगे तो हम इसके अंदर क्रिएट यूज़र को कॉल कर रहे हैं, हम अपने फील्ड्स दे रहे हैं एंड ये हमारी फील्ड्स आ गए। अब हम करेंगे क्रिएट यूज़र एंड हमारे पास एक आईडी आ गई, राइट। अब अगर मैं यहाँ पर करता हूँ select star from users, you can see that ये हमें रिटर्न हुआ, ठीक है। तो इसके अंदर क्या हो रहा है, हाँ अगर तुम ध्यान से देखोगे जो मेरा पासवर्ड है वो कंप्लीटली हैश्ड हो चुका है, ठीक है। यू कैन सी दैट ये जो पासवर्ड है हैश हो चुका है एंड ये हमारा सॉल्ट जनरेट हुआ। अब इसमें प्रॉब्लम क्या है दैट इसमें अगर तुम देखोगे कुछ कैरेक्टर्स भी हैं, राइट, जो रीडेबल नहीं है। तो इसके लिए हम क्या कर सकते हैं, इधर वी कैन सर्च कि मतलब how to generate a salt. तो अगर हम यहाँ पे जाते हैं रैंडम बाइट्स, राइट, क्रिप्टो, तो हमने इसका यूज़ किया था, ठीक है। तो इसने कुछ ऐसे बाइट्स जनरेट किए जो हमारा डेटाबेस रीड नहीं कर पा रहा, राइट। तो इसके अंदर हम क्या कर सकते हैं, हम इसको बोल सकते हैं, तो यहाँ पे क्रिएट सर्विस के अंदर we can say dot to string and इसके अंदर वी कैन से हेक्स, ठीक है, एज एन हेक्स, ठीक है। तो दोबारा ट्राई करते हैं, एक न्यू यूज़र बनाते हैं। अच्छा एक चीज़ देखना, अगर मैं दोबारा से इसी रिक्वेस्ट को सेंड करता हूँ तो हमारे पास एक एरर आएगा, ठीक है। एरर क्या आया कि बेसिकली हम क्या कर रहे हैं, हम ईमेल, क्योंकि हमने कंस्ट्रेंट लगाया था कि ईमेल यूनिक होगा, राइट, इफ़ यू रिमेंबर. अगर मैं अपना प्रिज्मा ओपन करता हूँ तो हमने ईमेल के ऊपर यूनिक लगाया था, जिसके कारण मैं दोबारा से सेम ईमेल आईडी से यूज़र नहीं बना सकता। तो यहाँ पर ईमेल के ऊपर वो चीज़ फेल हो गई, ठीक है। तो दैट्स अ गुड थिंग। तो इसको एक काम करते हैं, Piyush Garg डॉट डेव वन कर देते हैं एंड दोबारा से करते हैं क्रिएट यूज़र, बन गया। Select star from users and now you can see that this is my salt, ठीक है, एंड this is my hash. तो हम पासवर्ड्स को हैश करके रख रहे हैं, which is a good thing, and इस यूज़र को हम डिलीट कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैं बोल सकता हूँ delete from users where where and हम वी कैन से ईमेल, ठीक है, ईमेल ही रखा था, ईमेल इक्वल्स ये वाली हमारी email, right, enter, delete one. अब हम कर सकते हैं select star from users, enter, and you can see that हमारे पास एक ही यूज़र है, राइट, एंड ये सॉल्ट है, ये पासवर्ड है, ठीक है, बहुत बढ़िया। एंड उसके बाद हमें क्या करना है, ठीक है, तो हमारा जो साइन अप प्रोसेस है बहुत अच्छे से वर्क कर रहा है, ठीक है। एंड इसके अंदर हम क्या कर सकते हैं, अगर हम अपने यूजर सर्विस आते हैं, हम यहाँ पर कुछ वैलिडेशन लगा सकते हैं, ठीक है। तो हम like before doing this thing, तो हम यहाँ पर क्या कर सकते हैं, हम यहाँ पर एक वैलिडेशन लेयर बना सकते हैं। कैसे कि जो ईमेल है वो एक प्रॉपर ईमेल होना चाहिए, जो पासवर्ड है उसकी मिनिमम लेंथ इतनी होनी चाहिए, तो वो हम सारी चीज़ें कर सकते हैं। बट ठीक है, उसको हम किसी और वीडियो में करते हैं, right, because that is simple straight forward thing. तो हमारा जो क्रिएट यूज़र है वो बन गया, ठीक है। सिमिलरली हम क्या कर सकते हैं, हम यहाँ पर अगर यूज़र को वापस से लॉगिन करना है, ठीक है, तो लॉगिन करने के लिए हमें क्या चाहिए होगा, हमें उसका पासवर्ड मैचिंग चाहिए होगा। तो हम क्या कर सकते हैं, हम यहाँ पर एक और चीज़ बना लेते हैं, ठीक है, एक और सर्विस। तो पब्लिक स्टैटिक लॉगिन, इसको लॉगिन नहीं बोल सकते बेसिकली। देखो लॉगिन प्रोसेस कैसा होगा, तो पहले लॉगिन प्रोसेस को डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। तो लॉगिन प्रोसेस कुछ ऐसा होने वाला है कि यूज़र हमें अपना ईमेल देगा एंड यूज़र हमें पासवर्ड देगा, एंड अगर ये दोनों चीज़ें मैच कर जाते हैं हम उसको एक जे डब्ल्यू टी टोकन बना के दे देंगे, राइट, हम उसको एक जे डब्ल्यू टी टोकन बना देंगे। एंड अगर ये पासवर्ड गलत होता है तो हम उसको बोलेंगे इनवैलिड पासवर्ड, ठीक है। तो ये हम बनाने वाले हैं। तो इस चीज़ को हम इंप्लीमेंट करते हैं, राइट। तो हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे बोलेंगे पब्लिक स्टैटिक गेट यूज़र टोकन, ठीक है, गेट यूज़र टोकन, एंड इसके लिए यूज़र को हमें एक तो ईमेल देना होगा एंड एक पासवर्ड देना होगा, ठीक है। तो यहाँ पर एक एक्सपोर्ट इंटरफेस एंड इसको हम बोल सकते हैं गेट यूज़र टोकन पेलोड, ठीक है, एंड इसको हम बोलेंगे दैट इसमें मुझे एक तो ईमेल चाहिए होगा एंड मुझे क्या चाहिए होगा, एक पासवर्ड, ठीक है। तो इसमें तुम मुझे एक पेलोड दोगे, पेलोड जिसका टाइप क्या होगा, get user token payload, and इसके अंदर हम क्या करेंगे, हमें पहले पहले मैच करना है, ठीक है। तो अब हम इसके अंदर देखो कितना कुछ करने वाले हैं कि पहले हम देखेंगे दैट उस यूज़र का पासवर्ड सही है या नहीं, एंड उसके बेसिस पे हम उसको टोकन बना के देंगे। तो पहले डिस्ट्रक्चरिंग वाला काम, तो पेलोड आ जाएगा, पेलोड के अंदर से ईमेल एंड पासवर्ड, ठीक है। तो सबसे पहले हमें चेक करना है कि जो उसका पासवर्ड है वो सही है या नहीं। तो कैसे, हमें क्या करना पड़ेगा, जो यूज़र हमें पासवर्ड देगा उसको वापस से हैश करना होगा। ऐसा क्यों? बिकॉज हैशिंग की एक प्रॉपर्टी होती है कि दैट तुम किसी भी चीज़ को वापस से डी हैश नहीं कर सकते, ठीक है। तो इस केस में हम क्या करेंगे, देखो पहले हम यूज़र को फाइंड कर लेते हैं, कॉन्स्ट यूज़र इक्वल्स, ठीक है। तो उसके लिए हम यहाँ पर एक फंक्शन बनाते हैं public, okay, public static get user by email, ठीक है, एक न्यू फंक्शन, एंड इसको प्राइवेट कर लेते हैं, ठीक है, प्राइवेट फंक्शन। एंड इसके अंदर तुम मुझे ईमेल दोगे ऑफ टाइप स्ट्रिंग, एंड मैं बदले में क्या करूँगा, I just return Prisma client, ठीक है, dot user dot find unique, find unique, and इसके अंदर मुझे क्या करना है, वेयर क्लॉज, वेयर के अंदर ईमेल, ये वाली ईमेल। अब यहाँ पर हम बोलेंगे that user service dot get user by email. देख रहे हो किस तरह से हम कोड को रीयूज़ कर सकते हैं, एंड यहाँ पर मैं ईमेल पास कर दूँगा, करेक्ट। उसके बाद यहाँ पर प्रॉब्लम क्या होगा कि ये जो यूज़र है ये हो भी सकता है नहीं भी, राइट, बिकॉज इस हो सकता है इस तरह का कोई यूज़र एग्जिस्ट ही नहीं करता। Like I can say if user dot, इसको अवेट भी करना है, डोंट फॉरगेट, इसको हमें अवेट करना है, एंड इसको हम पब्लिक uh, स्टैटिक, ठीक है, एंड इसको हमें एसिंक भी करना होगा, ठीक है। तो इफ़ यूज़र डॉट, या फिर हम यहाँ पे बोलते हैं इफ़ नो यूज़र, तो हम यहाँ पर एक थ्रो कर देंगे एरर, थ्रो न्यू एरर, ठीक है। तो ये एक तरह का फोर ओ फोर एरर होने वाला है, तो इसमें हम बोल सकते हैं दैट यूज़र नॉट फाउंड, भाई इस ईमेल का कोई यूज़र ही नहीं है, ठीक है। अगर यूज़र मिल जाता है तो हम यहाँ पर बोलेंगे दैट यूज़र का सॉल्ट क्या है, यूज़र सॉल्ट, तो वो हमें कहाँ से मिलेगा, तो ये यूज़र डॉट सॉल्ट, बिकॉज हमने उसका सॉल्ट हमारे डेटाबेस में रखा था। अब मैं बोलूँगा that users user hash password, ठीक है, अ, तो हम क्या करेंगे, अभी जो यूज़र है, ठीक है, अभी वाला जो यूज़र है जो उसने पासवर्ड दिया है, हम इसको हैश करेंगे, ठीक है। हैश करने के लिए ये वाले एल्गोरिथम यूज़ करनी है, तो हम यहाँ पर एक और फंक्शन बना लेते हैं, ठीक है। हम यहाँ पर एक फंक्शन बनाएंगे public, not public, private, private static generate hash, ठीक है। एंड इसमें तुम मुझे क्या दोगे, एक salt of type string, and salt दोगे, एंड एक तुम मुझे क्या दोगे, पासवर्ड, ठीक है, ऑफ टाइप स्ट्रिंग। तो कोड को जितना रीयूज़ कर सकते हो that is a good thing. तो इसके अंदर हम क्या करेंगे, सॉल्ट हमें सॉल्ट uh, मिलेगा, राइट, एंड पासवर्ड मिलेगा। तो हम क्या करेंगे, हम ये वाली चीज़ इसके अंदर कर सकते हैं, राइट। तो हम इसको यहाँ पे पास कर देंगे एंड हम इस सॉल्ट को यूज़ करेंगे, इस पासवर्ड को करके हम यहाँ से रिटर्न कर सकते हैं हैश्ड पासवर्ड, ठीक है। एंड इसकी जगह हम यहाँ पर क्या कर सकते हैं, तो हम यहाँ पे बोल सकते हैं कॉन्स्ट Hash password equals to user service dot generate hash of the password, ठीक है। कोड को रीयूज़ कर रहे हैं हम, एंड यहाँ पर हमें सॉल्ट को भी पास करना है, कूल, ठीक है। तो ये भी हो गया। एंड सिमिलरली हम यहाँ पर भी क्या करेंगे, अब user service dot generate hash, तो ये हम यूज़र का सॉल्ट पास कर देंगे यहाँ पर, एंड जो भी यूज़र ने पासवर्ड दिया। अब अगर तो, अब यहाँ पे ध्यान से देखना, अगर ये वाला हैश मैच कर जाता है जो भी यूज़र का पासवर्ड है, यूज़र डॉट पासवर्ड, तो यानी कि सब कुछ सही है, यानी कि एवरीथिंग इज गुड। तो इसको हम क्या करते हैं, नॉट कर देते हैं। तो अगर वो मैच नहीं करता तो हम थ्रो कर देंगे, थ्रो न्यू एरर, ठीक है। एरर क्या होगा, इनकरेक्ट, इनकरेक्ट पासवर्ड, ठीक है, ये पासवर्ड इनकरेक्ट है। अगर ये सही होता है, अगर ये सब कुछ सही जाता तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, जनरेट अ टोकन। तो हम यहाँ पे करेंगे जनरेट अ टोकन। तो टोकन जनरेट करने के लिए हमें जे जेसन वेब टोकन को इंस्टॉल करना होगा। तो यहाँ पे हम कर लेते हैं yarn add JSON web token, ठीक है, JSON web token, and spelling तो गलत नहीं किया ना, नहीं, तो JSON web token and yarn add at the rate types slash JSON web token and इसको एज अ डेव डिपेंडेंसी, ठीक है। तो इसको भी हम इंस्टॉल कर लेते हैं। अब मैं यहाँ पर क्या कर सकता हूँ, मैं यहाँ पर इंपोर्ट कर लेता हूँ, import J W T, import J W T from JSON web token, ठीक है। तो जे डब्ल्यू टी को यूज़ करके हम एक टोकन बनाते हैं, ठीक है। तो टोकन बनाने के लिए I can say const token equals J W T dot decode sign verify. तो हमें क्या करना है, एक Sign करना है, राइट, एक टोकन जनरेट करना है। पेलोड क्या होगा हमारा, ठीक है, तो पेलोड क्या चाहिए, तो पेलोड के अंदर हम एक तो यूज़र की आईडी डाल देते हैं, दैट इज़ यूज़र की आईडी, एक हम यूज़र की ईमेल डाल देते हैं, यूज़र डॉट ईमेल, ठीक है, बस इतना ही डाल देते हैं। एंड उसके बाद सीक्रेट, तो सीक्रेट हम क्या करते हैं, सीक्रेट बनाने के लिए, ठीक है, सीक्रेट जो होता है वो पूरे मतलब throughout the application same रहना चाहिए, तो यूजुअली हम इसको ई एन वी से ले सकते हैं, ठीक है। तो ई एन वी से भी हम इसको ले सकते हैं, ठीक है। एंड मतलब अभी के लिए काम करते हैं, ठीक है, अभी के लिए हम एक काम कर सकते हैं, हम यहाँ पर एक कांस्टेंट बना लेते हैं, ठीक है। फ्यूचर में ये ई एन वी से आएगा const J W T underscore secret, and इसको हम रख लेते हैं दैट सुपर मैन कुछ भी at the rate one two three, मतलब कुछ भी रख सकते हैं, ठीक है, ये सिक्योर होना चाहिए। एंड इसको यूज़ करके हम क्या करेंगे, हम एक टोकन बनाएंगे एंड हम रिटर्न कर देंगे एक टोकन, दैट्स इट, डन. ये तो होता है लॉगिन, और क्या होता है, ठीक है। अब हमें क्या करना है, अब हमें GraphQL के अंदर इसके लिए एक रूट बनाना है। तो वो हम कैसे बनाने वाले हैं, पहले हम जाएंगे क्वेरी या फिर म्यूटेशन, ये होगा एक क्वेरी, ठीक है, ये एक तरह का एक क्वेरी होगा। तो एक क्वेरी बनाते हैं that you know get user token, एक तरह का Sign इन। इसमें मुझे तुम ईमेल दोगे ऑफ टाइप स्ट्रिंग एंड तुम मुझे पासवर्ड दोगे of type string, and in return तुम्हें एक स्ट्रिंग मिलेगा, एंड ये स्ट्रिंग क्या होने वाला है, एक टोकन, ठीक है, बहुत बढ़िया, ठीक है। अब इसका रिजॉल्वर बना लेते हैं, तो इस, इस नेम को कॉपी एंड रिजॉल्वर, तो इसके अंदर हम बनाएंगे ये वाला रिजॉल्वर, ये होगा एक एसिंक फंक्शन, ठीक है। पहला पैरामीटर खाली, सेकंड पैरामीटर के अंदर हमारे पास पेलोड होता है, जिसके अंदर हमारे पास क्या आएगा, एक तो आएगा email of type string and एक आएगा, हमारे पास आएगा पासवर्ड ऑफ टाइप स्ट्रिंग, ठीक है। तो इसके अंदर हम क्या करने वाले हैं, इसके अंदर हम बोलेंगे that const token equals await, ठीक है, इसको हम करेंगे await user service dot get user token. इसके अंदर हम बोलेंगे, इसके अंदर हमें ईमेल और पासवर्ड पास करना है, राइट। तो यहाँ पर हम बोलेंगे दैट ईमेल होगा पेलोड डॉट ईमेल, जो भी यूज़र ने मुझे ईमेल दिया, एंड पासवर्ड भी क्या होगा पेलोड डॉट पासवर्ड, राइट। तो अब ये टोकन, अब बेसिकली यहाँ पर क्या होगा, या तो ये एरर थ्रो कर देगा या फिर टोकन मिल जाएगा। तो अभी के लिए रिटर्न कर देते हैं टोकन, ठीक है, एंड यार्न डेव। तो अब इसको ट्राई करते हैं, ठीक है, तो ट्राई करते हैं एंड हमारे पास कुछ एरर ही आ गया, ठीक है। तो देखते हैं क्या एरर है। तो यहाँ पर आ, वो बोल रहा है स्कीमा के अंदर ये नहीं है। हाँ, क्यों नहीं है? बिकॉज हमें यहाँ पर इंडेक्स में जाकर यहाँ पर हमें क्वेरी में वो डालना होगा, राइट। तो यहाँ पर हम डालेंगे यूज़र डॉट क्वेरीज, ठीक है, एंड यहाँ पर हम कर ही रहे हैं स्प्लिट, तो अब ये चल जाएगा, कूल। तो वापस चलते हैं हमारे GraphQL में, ठीक है। यहाँ पर थोड़ा सा मिनिमाइज, यहाँ पर एक न्यू क्वेरी एंड इसके अंदर से हम यहाँ पर क्वेरीज लेके आ सकते हैं, ठीक है। तो मुझे क्या करना है, ये वाली क्वेरी रन करनी है एंड यहाँ पर मुझे पहले काम करते हैं, गलत ईमेल देते हैं, तो सम इनवैलिड जो एग्जिस्ट भी नहीं करती, ठीक है, तुम्हें पता है यार ये ईमेल एग्जिस्ट भी नहीं करती, एंड कुछ भी पासवर्ड दे देते हैं, ठीक है। अगर मैं इसको क्वेरी करता हूँ तो हमारे पास एरर आया यूज़र नॉट फाउंड का, बहुत बढ़िया। अगर मैं अपनी ईमेल आईडी सही देता हूँ, ठीक है, अब मैं अपनी ईमेल आईडी सही देता हूँ Piyush Garg डॉट डेव, क्या थी हमारी ईमेल आईडी, तो ये हमारी ईमेल आईडी जो हमारे डेटाबेस में एग्जिस्ट करती है। तो इस केस में मैं पासवर्ड गलत दे रहा हूँ, इनकरेक्ट पासवर्ड, बहुत बढ़िया। एंड हमारा पासवर्ड क्या था, मुझे पासवर्ड नहीं याद, तो पासवर्ड हमने ये रखा था, राइट। तो अगर मैं इसी पासवर्ड को यूज़ करता हूँ एंड मैं इसको करता हूँ क्वेरी, हमारे पास टोकन आ गया, बहुत बढ़िया। टोकन को कॉपी करके जे डब्ल्यू टी की वेबसाइट पे चलते हैं एंड इसको पेस्ट करके देखते हैं दैट ये टोकन क्या बना, ठीक है। तो अगर हम इस टोकन को देखते हैं तो ये टोकन हमारा ये बना जिसके अंदर आईडी है, यू कैन सी दैट ये वाली आईडी है एंड हमारे पास ईमेल है एंड हमारे पास एक्सपायरी डेट वगैरह भी है, बहुत बढ़िया। एंड यही तो होता है ऑथेंटिकेशन, और क्या होता है, राइट। तो हमने देख लिया दैट किस तरह से हम टोकन्स को जनरेट कर सकते हैं, राइट, किस तरह से हम यूजर्स को क्रिएट कर सकते हैं। तो नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे दैट हम हेडर्स में इसको कैसे डाल सकते हैं, ठीक है, हेडर्स के अंदर हम टोकन्स को पास करके और चीज़ें कैसे बना सकते हैं। तो जैसे फॉर एग्जांपल हम अगली वीडियो में जैसे हम एक सर्विस बनाएंगे पोस्ट, लाइक अगर हमें कोई थ्रेड्स ऐप के अंदर कोई पोस्ट बनाने, कोई थ्रेड बनाना है तो हमें यूज़र का टोकन चाहिए होगा, ठीक है। तो ऑथराइजेशन हम किस तरह से कर सकते हैं वो हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। तो पहले हम कोड को पुश कर देते हैं, कहीं मैं भूल जाऊँ तो git add dot git commit, git commit hyphen m and इसको हम बोल सकते हैं added user create user sign up and sign in, right. And उसके बाद हम कर सकते हैं इसको गिट पुश, ठीक है। तो गिट पुश कर दिया एंड दैट्स इट. तो हमारी दो सर्विसेज रेडी हो गई, ठीक है। तो इस कोड का लिंक तुम्हें डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा and I would highly recommend कि तुम इस कोड को गो थ्रू करो किस तरह से वर्क कर रहा है। And I hope you understood कि हमने यूज़र को क्रिएट कैसे किया एंड हमने यूज़र को लॉग इन कैसे किया। So that's all for this video, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। Until then bye bye, take care.